दोस्तों, आज हम बनाएँगे चना दाल का हलवा। ये हलवा रिसेंटली ही मैंने अपने एक रिलेटिव के यहाँ खाया था। इस हलवे में जो घी का स्वाद है और चना दाल का दरदरापन है, वो मेरी ही तरह आपको भी इसे बनाकर खाने के लिए मजबूर कर देगा। बस इसीलिए मैंने ये रेसिपी ट्राई की और सोचा क्यों ना आप सभी के साथ शेयर की जाए।
Pallavi's Kitchen के सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए channel ko subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।
यहाँ हम लेंगे एक कटोरी चना दाल और इसे करीबन चार से पाँच घंटे भिगो कर रख देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। चार घंटे बाद आप देख सकते हैं दाल अच्छी से फूल गई है और अब हम इसका पानी निकाल कर इसे दरदरा पीस लेंगे। यहाँ ध्यान रखें दोस्तों कि हमें ये एकदम स्मूथ नहीं पीसना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है, तभी हलवा एकदम मज़ेदार लगेगा। दाल हमने अच्छी दरदरी पीस ली है तो अब आगे बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ मैंने लोहे की कढ़ाई ली है जिसमें हम हलवा बनाएँगे। जहाँ तक पॉसिबल हो आप भी लोहे की ही कढ़ाई में हलवा बनाएँ। अगर लोहे की कढ़ाई अवेलेबल ना हो तो आप एल्यूमिनियम की कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। पर दोस्तों स्टील या नॉन स्टिक के बर्तन यहाँ पे यूज़ मत करिए, क्योंकि अगर आप स्टील के बर्तन यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली जो हमने मिश्रण बनाया है ये नीचे चिपकेगा और जलने का डर रहेगा और नॉन स्टिक में हलवे का स्वाद बिगड़ जाएगा। तो अब सबसे पहले चना दाल का ये मिश्रण हम कढ़ाई में डालेंगे और दोस्तों अब हम इसी में डालेंगे एक कटोरी घी और गैस पे चढ़ाने के पहले ही इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि घी चना दाल के साथ अच्छे से हर एक दाने में अच्छे से मिक्स हो जाए और इसी प्रोसेस से मिक्सचर जो है वो कढ़ाई में नीचे चिपकेगा नहीं। तो ये हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब ये कढ़ाई हम गैस पे चढ़ा देंगे और गैस की फ्लेम हम एकदम लो पे रखेंगे। और दोस्तों अब शुरू होता है सबसे टाइम कंज्यूमिंग स्टेप। अब हमें इस मिश्रण को लो फ्लेम पे चलाते हुए भूनना है। आप चाहे तो बीच-बीच में फ्लेम मीडियम भी कर सकते हैं, पर ध्यान रखिए कि मिक्सचर को हमेशा चलाते रहिए ताकि वो नीचे से चिपक ना जाए। तो दोस्तों पंद्रह मिनट हो गए हैं इसे भूनते हुए और अब मिश्रण एकदम हल्का लगने लगा है। इसे चलाने में ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लग रहे हैं और अभी भी हमें इसे चलाते हुए भूनते रहना है। बीस मिनट हो गए हैं दोस्तों इसे भूनते हुए और अब बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है इस मिश्रण में से। करीबन तीस मिनट हो गए हैं दोस्तों हमें इस मिश्रण को भूनते हुए और आप देख सकते हैं दाल का कलर थोड़ा ब्राउन हो गया है। तो गैस की फ्लेम हम अब ऑफ़ कर देंगे और इस मिश्रण को ठंडा होने देंगे।
जब तक मिश्रण हमारा ठंडा हो रहा है, तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। इसके लिए हमने ये पतीला लिया है और गैस की फ्लेम एकदम लो पे रखी। अब इसमें डालेंगे एक और एक चौथाई कटोरी चीनी, यानी एक कटोरी चीनी हम पहले लेंगे और साथ ही में एक चौथाई कटोरी चीनी हम और डालेंगे। और जितनी चीनी हमने ली है उतना ही हम इसमें पानी डालेंगे। तो अब आप देख सकते हैं चाशनी में उबाल आ चुका है, पर यहाँ हमें एकदम गाढ़ी चाशनी बनानी है, इसलिए हम इसे और उबलने देंगे। दस मिनट हो गए हैं इसे उबलते हुए और अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, चाशनी एकदम गाढ़ी हो चुकी है, हमारी उंगलियाँ चिपक रही है और जब हम उंगलियों को खोल रहे हैं तो झटका लग रहा है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं। इसी में हम डालेंगे दो छोटे चम्मच चिरौंजी और साथ ही में एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर और मिक्स कर देंगे। दूसरी ओर हमारे चना दाल का मिश्रण भी अब थोड़ा ठंडा हो चुका है, एक बार इसे भी मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे चाशनी और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ मिश्रण हमने पहले थोड़ा ठंडा होने दिया और उसके बाद ही चाशनी इसमें डाली है। अगर गरम-गरम मिश्रण में दोस्तों आप चाशनी डालेंगे तो मिश्रण बहुत ज़्यादा उड़ता है और मिश्रण में लम्स भी पड़ जाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें कि मिश्रण पहले ठंडा होने दें और उसके बाद ही उसमें चाशनी ऐड करें। और अब हम तीन से चार घंटे इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि चना दाल अच्छे से फूल जाए और चाशनी अच्छे से चना दाल एब्जॉर्ब कर ले। चार घंटे हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि मिश्रण एकदम ड्राई हो गया है और चना दाल अच्छे से फूल गई है। अब इसमें डालेंगे आधा कटोरी मिक्स ड्राई फ्रूट्स जिसे मैंने बारीक पीस लिया है। आप अपने हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। और अब सबसे स्पेशल इंग्रेडिएंट यानी भुना हुआ खोआ हम यहाँ पर एक कटोरी इसमें डालेंगे। दोस्तों, भुना हुआ खोया मार्केट में आसानी से मिल जाता है, फिर भी अगर आप इसका सेपरेट वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। मैं आपको घर पर ही इंस्टेंट खोया कैसे बनाया जाए उसका वीडियो अपलोड करके अपने चैनल पर ज़रूर डाल दूँगी। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
दोस्तों, हलवा हमारा बनकर एकदम तैयार है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया हलवा बना है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। वैसे तो आप ये हलवा गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं, पर दोस्तों मुझसे पूछेंगे तो मुझे ये हलवा बनाने के दूसरे दिन ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि तब तक इसके सारे फ्लेवर्स इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुके होते हैं। पर अपना अपना टेस्ट है। तो दोस्तों ये हलवा ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको किस तरीके से हलवा पसंद आया। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें और रेसिपी को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। मैं मिलूँगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।